मेरा कोस्चन क्या क्या रहा है यूज डिफेंटिल टु फाइंड अप्रोक्शिमेट मेल विल्व आफ लॉ प्रोट गिवावन फ्रोट डीए गिवें देट लॉपर तो डीव इस एकल टू फ्रिफ।ह 3863 ठीक है तो आई ये इसको प्रोसीड करते हैं लेट वाई इक्वल टू एफ एक्स इक्वल टू लाग एक्स टू दीवेस ए ठीक है और दूसरा मान लेते हैं एक्स पलश डेल्टा एक्स इक्वल टू 4.01 तो इसको क्या लिख सकते हैं एक्स पलश डेल्टा एक्स इक्वल टू 4 पलश 0.01 ठीक है तो यहां से एक्स इक्वल टू 4 एंड डेल्टा एक्स इक्वल टू 0.01 आ गई ठीक है अब अब क्या करते हैं वाई कल टू एफ फोर निकालते हैं एफ एक्स इकल टू फोर पर निकालते हैं तो लॉग फोर टू दी बेस ए ठीक है अब देखिए लॉग फोर टू दी बेस एकी भेलू हमाने पास क्या दिए भी यह 1.3863 ठीक है तो इक्वल टू 1.3863 ठीक है अब डेल्टा एक्स इक्योल टू 0.01 है तो इसको फों डेलटा एक्स को ड यह दल्टा एक्स स्यक्वी ऐक्स कर सकते हैं तो टीएक्स इकल टू 0.01 ठीक है कैं यह Dadak हम आप क्या कर T&T ना चुक्यां वाई एकक्वल टू log x to the base e है इसको differentiate with respect to x तो यह dy by dx equal to 1yx ठीक है अब क्या करता है dy by dx की value at x equal to 4 पे निकालता है ठीक है x equal to 4 पे तो यह क्या होगा 1y4 ठीक है तो dy by our dy by dx into dx लिख सकते हैं ठीक है तो dy by dx at x equal to 4 पे क्या दिया हुआ है 1y4 into dx at x equal to 4 delta x at x equal to 4 क्या है 0.01 ठीक है तो इसकी value क्या आजेगी 0.0025 ठीक है तो यहां से delta y equal to 0.0025 ठीक है तो अब log 4.01 to the base e को हम क्या लिख सकते हैं y plus delta y ठीक है अब यहां से y की value मेरी कितनी है y की value मेरी कितनी है 1.3863 तो 1.3863 पलस delta y की value कितनी आई है 0.0025 तो यह दोनों को sum करेंगे कितना आजाएगा 1.3888 ठीक है तो हमारी value जो आजाएगी log 4.01 to the base e वो कितनी आजाएगी 1.38336 तो हमारी एक तो हमारी दो थानाएगी यहां लोग्स का ?